अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ McDonald style chicken stuff garlic bread की रेसिपी, जो बहुत ही आसान तरीके से बनाई गई है। इसके लिए मुझे चाहिए वन एंड हाफ़ कप फ्लावर, वन फोर्थ कप सूजी, हाफ़ टी स्पून नमक। हल्के गर्म पानी में मैंने एक टेबल स्पून इंस्टेंट ईस्ट और वन टीस्पून शुगर के साथ में मिक्स करके इसे दस मिनट के लिए कवर करके रख दिया था। अब मैंने इसे आटे में ऐड कर दिया है और साथ में ऐड किया है one tablespoon olive oil. अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप मेल्टेड बटर या नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, बट इस बात का ध्यान रहे कि इसमें कोई स्मेल ना हो। इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे हल्का गर्म दूध और सॉफ्ट आटा रेडी कर लेंगे। इस बात का ख्याल रखें कि दूध ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बहुत ही हल्का गर्म लें। ये लीजिए, डो रेडी हो चुका है। अब इसको हम एयर टाइट कंटेनर में एक घंटे के लिए कवर करके रख देंगे। एक घंटे के बाद हम डो को निकाल कर उसके ऊपर फ्लावर डस्ट करेंगे, मैदा, और इसे अच्छी तरीके से गूंद लेंगे। गूंदने का तरीका आप देख लीजिए कैसा है। इसे इस तरीके से नीट करना है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे ऑर्गेनो और पाँच मिनट तक हम इसे इसी तरीके से गूंदना है। इसे दस मिनट के लिए वापस से हम एयर टाइट कंटेनर में रख देंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया है चार टेबल स्पून मेयोनीज़ और टू टेबल स्पून क्रीम। आपके पास क्रीम नहीं है तो आप सिक्स टेबल स्पून मेयोनीज़ ले लीजिए। इसमें मैंने क्रश्ड गार्लिक, जिसे मैंने बटर बटर में थोड़ा फ्राई कर लिया था, वो ऐड कर दिया है। डो के इक्वल साइज़ के पोर्शन कर लेंगे हम। इसे इस तरीके से रेडी कीजिएगा हर एक बॉल को और इसे थिक बेल लीजिए। अब इस पर बटर क्रीम स्प्रेड कर देंगे और रेडी चिकन मिक्सचर रख देंगे। इस पर डाल देंगे हम मोज़रेला चीज़, स्प्रिंकल करेंगे ऑर्गेनो और ऊपर से हम डाल देंगे पेरी पेरी सॉस। फिर हम इसे अच्छी तरीके से सील कर लेंगे। बेकिंग टी को ग्रीस कर लेंगे हम गार्लिक बटर से और इस तरीके से हम कट मारेंगे।
और ब्रश कर देंगे गार्लिक बटर, स्प्रिंकल करेंगे चिली फ्लेक्स एंड ऑर्गेनो और इसे 180 डिग्री पर हम बेक कर लेंगे 20 टू 22 मिनट के लिए। मैंने बाकी बचे हुए डो को मिक्स करके उसका एक लार्ज साइज़ का बड़ा रोल बना लिया है, because मुझे बेकिंग के लिए टाइम नहीं था, इफ्तारी का वक्त हो रहा था, इसलिए मैंने सारे डो को मिक्स करके एक लार्ज साइज़ का रोल बना लिया है। इसे भी हम 180 डिग्री पर बेक करेंगे 22 टू 25 मिनट के लिए। डो को नीट करने का जो तरीका मैंने बताया, आप इसे फॉलो ज़रूर कीजिएगा, इससे आपका ब्रेड बहुत ही सॉफ्ट बनकर आएगा। तो लीजिए, ये तैयार हो चुका है हमारा गार्लिक रोल ब्रेड। ये देखिए, ये बहुत ही परफेक्ट बना है और बहुत ही सॉफ्ट बना है। खाने में भी काफ़ी लजीज है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए जज़ाकल्लाह खैर। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।